हेलो मेरे प्यारे बच्चों, तो तुम सभी कैसे हो? और मैं उम्मीद करता हूँ कि तुम सभी की स्टडीज़ बहुत अच्छी चल रही होगी। तो अभी की जो करंट सीरीज़ है वो है Digestion and absorption. तो Digestion and absorption का ये थर्ड पार्ट है और इस पार्ट में हम बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट को डिस्कस करेंगे जो आपके बोर्ड एग्जामिनेशन और आपके NEET examination में काफ़ी हेल्प करेंगे आपके क्वेश्चंस को सॉल्व करने में। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। तो अगर हम आज के टॉपिक की बात करते हैं तो हमने यहाँ पर ये अंडरस्टैंड किया, हमने यहाँ पर ये अंडरस्टैंड किया कि अगर हम यहाँ पर अंडरस्टैंड करते हैं बक्कल कैविटी, ठीक है, तो बक्कल कैविटी क्या है? तो the space, the space present between teeth, the space present between teeth and throat के बीच का स्पेस को ही आप क्या बोलते हो? आप बोलते हो बक्कल कैविटी। ठीक है, तो टीथ और थ्रोट के बीच के स्पेस को आप क्या बोलते हो? आप बोलते हो बक्कल कैविटी। ठीक, यहीं से एक टर्म आता है वेस्टिब्यूल, यहीं से एक टर्म आता है वेस्टिब्यूल। तो वेस्टिब्यूल क्या होता है, आप इस चीज को समझना कि वेस्टिब्यूल उस स्पेस को आप बोलते हो जिस स्पेस में आप मॉर्निंग में ब्रश करते हो। ठीक है, तो the space between lips and cheek के बीच के स्पेस को ही आप क्या बोलते हो? Vestibule. The space, the space between teeth and cheek called as vestibule. ये बात सभी को क्लियर है, ये बात सभी को क्लियर है। तो अब देखो यहीं पर इसके बाद हमने अंडरस्टैंड किया टीथ के बारे में, उसके बाद हम आज पढ़ेंगे बेसिकली फेरिंग्स के बारे में। ठीक है, तो बेसिकली अगर आप इसके फेरिंग्स के स्ट्रक्चर को देखो, अगर चलिए हम एक स्ट्रक्चर ड्रॉ कर देते हैं, तो बेसिकली आप ठीक, तो बेसिकली ये आपका क्या है, दो पाइप है। एक पाइप को आप बोलते हो बेसिकली, एक पाइप को आप बोलते हो ईसोफेगस और दूसरा पाइप है आपका क्या, ट्रैकिया, ठीक। और यहीं पर अगर आप बात करते हो तो यहीं पर आप बात करते हो बेसिकली कि ये जो स्पेस है, ये जो स्पेस है, इसी आप स्पेस को क्या बोल रहे हो, फैरिंक्स। इसी कॉमन स्पेस को क्या बोल रहे हो, फैरिंक्स। ये क्या है, common space for food and for food and air, ठीक। देख के भी लग रहा होगा कि कॉमन स्पेस है। अब देखो यहीं पर अगर आप बात करते हो, यहीं पर अगर आप बात करते हो तो चमकते हुए आपके क्या है, ये आपके क्या है, ये आपका एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल है, ठीक है। ये आपका क्या है, एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल है। और यहीं पर आपका क्या अटैच्ड है, यहीं पर आपके अटैच है टंग, ठीक है। टंग जो है कनेक्टेड है और यहाँ पर क्या प्रेजेंट है, आपके टीथ प्रेजेंट है। ये आपके क्या है, टीथ प्रेजेंट है, ठीक। अब देखो अगर मैं इस चीज़ को रिप्रेजेंट करता हूँ, अगर मैं इस चीज़ को रिप्रेजेंट करता हूँ तो बेसिकली ये आपका एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल, ये आपका क्या है, एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल, ठीक। यहीं पर आपका क्या है, इंटरनल नॉस्ट्रिल, ठीक है। तो ये क्या है आपका इंटरनल, ये क्या है, इंटरनल नॉस्ट्रिल्स, ठीक। अब देखो आप फूड को, और यहीं से आप क्या ले रहे हो, एयर भी ले रहे हो। ये क्या है आपका एयर आ रहा है और यहाँ से आपका क्या आ रहा है, आपका फूड, ठीक। ये आप फूड मटेरियल ले रहे हो, कहाँ से, माउथ से। आप कहाँ से ले रहे हो, माउथ से ले रहे हो फूड मटेरियल को। अब देखो जब अगर आप बात करते हो, जब अगर आप बात करते हो कि ये जो पोर्शन है ये कॉमन पोर्शन है, ये क्या है, कॉमन पोर्शन है। तो ये जो आपका एंड जो फ्रंट में है ये आप बेसिकली क्या ले रहे हो, ये आपकी ट्रेकिया है और यहीं पर क्या है आपका वाइस बॉक्स, यहाँ पर क्या है आपका वाइस बॉक्स। ये क्या है आपका? वॉइस बॉक्स। यहाँ से आपकी क्या आ रही है? एयर आ रही है। यहाँ से आपकी क्या आ रही है? एयर आ रही है। और ये पोर्शन क्या है आपका? बेसिकली फूड पाइप, जिसको आप बोलते हो ईसोफेगस। ठीक है, इसी को आप क्या बोलते हो? ये आपकी क्या है? ईसोफेगस। ठीक। और ये पाइप क्या है आपकी? ये पाइप क्या है आपकी? ट्रैकिया। ये बात क्लियर है सभी को? ये बात सभी को क्लियर है? तो फेरिंग्स को अगर आप देखो, फेरिंग्स को अगर आप देखो तो ये कॉमन स्पेस है किसके किसके लिए? आपके फूड और एयर के लिए। ठीक, अब देखो फेरिंग्स जो है वो इसी पोर्शन को आप फेरिंग्स बोल रहे हो, इसी पोर्शन को आप क्या बोल रहे हो? फेरिंग्स। ये आपका क्या है? फेरिंग्स है। ये आपका क्या है? पूरा जो ये एरिया है यही आपका क्या है? फेरिंग्स है। ठीक, अब फेरिंग्स के बाद अगर आप इस ट्रैकिया को विजुलाइज करके देखो, अगर हम इस ट्रैकिया को थोड़ा विजुलाइज करके देखते हैं, थोड़ा और विजुलाइज करके देखते हैं, तो ये हमने बोला, ये हमने बोला क्या है आपकी? ट्रैकिया है। ये क्या है आपकी? ट्रैकिया है। ठीक, और इस ट्रैकिया के अंदर क्या है आपका? साउंड बॉक्स है, या आप इसको बोलते हो वॉइस बॉक्स। ठीक, ये क्या है आपकी? ट्रैकिया है। ठीक, इस ट्रैकिया के अपर पार्ट में अगर आप देखो तो इस ट्रैकिया की ओपनिंग को आप, इसी ओपनिंग को क्या बोलते हो? ओपनिंग को आप क्या बोलते हो? कॉल्ड एज ग्लॉटिस। इसको क्या बोलते हो? ग्लॉटिस बोलते हो। और इस ओपनिंग को कवर करने के लिए एक लीफ लाइक कार्टिलेज है, इसको आप क्या बोलते हो? ईपीग्लॉटिस। इसको आप क्या बोलते हो? ईपीग्लॉटिस। ठीक, और यहीं पर आपकी क्या है? यहीं पर आपकी क्या है? आपकी फूड पाइप है। यहीं पर क्या है? आपकी फूड पाइप है। और इस फूड पाइप की ओपनिंग को आप क्या बोलते हो? ये आपकी क्या है? फूड पाइप, जिसको और क्या आप बोलते हो? ईसो, और क्या बोलते हो? ईसोफेगस। इस फूड पाइप की ओपनिंग की अगर आप बात करते हो तो ओपनिंग को आप क्या कहते हो? कॉल्ड एज, कॉल्ड एज गैलेट। क्या बोलते हो? कॉल्ड एज गैलेट। तो ये तो हो गई आपकी ईसोफेगस, ये हो गई आपकी ट्रैकिया। तो यहाँ पर दो चीजें आप ध्यान रखना हमेशा। और इसी ब्लैंक पोर्शन को आप क्या बोलते हो? फेरिंग्स। ठीक है, तो यहाँ पर जब भी आप खाना खाते हो, जब भी आप खाना खाते हो तो ये जो ट्रैकिया, जो ट्रैकिया का, जो ट्रैकिया का विंड पाइप है, इसी को आप क्या बोल रहे हो? विंड पाइप। इसी को आप क्या बोलते हो? विंड पाइप, ठीक। और ये क्या है आपकी फूड पाइप। तो अगर मैं यहाँ पर बोलूं कि ये क्या है? विंड पाइप, ये क्या है आपकी विंड पाइप, किसके लिए है? मेनली एयर के लिए है। ये किसके लिए है? मेनली फूड के लिए है। तो आप कह सकते हो ईसोफेगस को आप क्या बोल रहे हो? फूड पाइप बोल रहे हो, और ट्रैकिया को आप क्या बोल रहे हो? विंड पाइप। ये बात हमेशा याद रखना। अब देखो इसी चीज़ को आप रिलेट करना, जनरली घर में मम्मी कहती है कि खाना खाते टाइम नहीं बोलना चाहिए, ठीक है। जब भी आप खाना खा रहे होते हो तो उस टाइम ये विंड पाइप की जो ओपनिंग है, जिसको आप बोलते हो ग्लॉटिस, ये ग्लॉटिस क्या हो जाती है? बंद हो जाती है एपीग्लॉटिस की हेल्प से। तो जब भी आप खाना खाते हो ये फ्लैप लाइक स्ट्रक्चर जो है बेसिकली आपका क्या हो जाता है? बंद हो जाता है। तो आपका फूड, आपका फूड कभी भी ट्रैकिया या विंड पाइप में नहीं जाता है, ठीक है। अभी हमने यहाँ पर देखा ना कि ये जो क्या है, ये आप माउथ से फूड ले रहे हो, फूड कहाँ जाएगा आपका? ईसोफेगस मीन्स फूड पाइप में जाएगा। और बाई मिस्टेक अगर यहाँ पर, बाई मिस्टेक यहाँ पर लीफ लाइक कार्टिलेज बंद नहीं हुई, आप बोल रहे हो, खा भी रहे हो, साथ में सारी एक्टिविटी चल रही है, तो आपका फूड अगर विंड पाइप में चला गया तभी वहीं पर क्या होता है? रिफ्लक्स जनरेट होता है, आपको हिचकी आने लगती है, आपको छींकें आने लगती है, ठीक है, हिकअप होने लगता है, ठीक। तो ये जनरली जब भी आप खाना खा रहे होते हो, जब भी आप खाना खा रहे होते हो तो बेसिकली आपका ये विंड पाइप की ओपनिंग को कौन क्लोज कर देता है? तो क्लोज करता है एपीग्लॉटिस। और एपीग्लॉटिस जो है वो फ्लैप कार्टिलेज है, वो एक तरह का फ्लैप कार्टिलेज है जो बेसिकली आपके विंड पाइप को क्लोज करने के लिए रिस्पॉन्सिबल है, ठीक है। अब इसी तरीके से अगर हम बात करते हैं फूड पाइप, तो फूड पाइप की ओपनिंग को आप बोलते हो, फूड पाइप की ओपनिंग को आप बोलते हो गैलेट, ठीक। और ये क्या है आपकी ईसोफेगस है, ठीक है। अब देखो, अब इसके अगर आप नीचे जाते हो तो बेसिकली हम क्योंकि यहाँ पर Digestion के बारे में पढ़ रहे हैं, हम यहाँ पर किसके बारे में पढ़ रहे हैं? Digestion के बारे में पढ़ रहे हैं। तो यहाँ पर जो आपका फूड पाइप है, जो आपका फूड पाइप है, ये क्या है आपका फूड जो पाइप है, वो फाइनली किससे जाके कनेक्ट होती है? तो आपका जो ये ईसोफेगस वाला पार्ट है ना, जो आपका ईसोफेगस फैगस वाला पार्ट है आगे जा कर के ये किससे कनेक्ट होता है, तो आपका स्टमक, ठीक है। तो ये क्या है आपका, ये आपका स्टमक। तो अगर हम बात करते हैं तो यहीं पर एक क्या होती है आपकी, यहीं पर आपकी होती है डायफ्राग्राम, यहीं पर आपकी क्या होती है, डायफ्राग्राम। तो बेसिकली अगर आप डायफ्राग्राम को देखो तो ये, ये क्या है आपकी डायफ्राग्राम, बेसिकली ये क्या है आपकी डायफ्राग्राम, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं, अगर हम बात करते हैं तो ये क्या है आपकी ईसो, आपकी बेसिकली अगर हम बात करते हैं तो ये आपका स्टमक रीजन, ठीक, ये आपकी डायफ्राग्राम, ठीक है, ये आपकी ईसोफेगस, ईसोफेगस के ओपनिंग को ही आप क्या बोलते हो, फूड यहाँ से क्या हो रहा है आपके स्टमक में आ रहा है। अब जहाँ पर स्टमक का पोर्शन स्टार्ट होता है तो यहीं पर आपकी क्या होती है, spincter होती है, spincter, ठीक है, यहीं पर क्या होती है, spincter होती है, ठीक। अब स्टमक वाले पार्ट को अगर आप डिवाइड करो तो बेसिकली आप डिवाइड करते हो कि ये वाले पार्ट को तो आप बोलते हो क्या, फंडस, इस वाले पार्ट को आप बोलते हो कार्डिक, और इस वाले पार्ट को आप बोलते हो पाइलोरिक, पाइलोरिक और पाइलोरस। यहीं पर दो मस्कुलर spincter प्रेजेंट होते हैं। बेसिकली अगर आप इसको बोलो तो इसे आप बोलते हो ईसोफेजियल spincter, इसको आप क्या बोलते हो, ईसो, ईसोफेजियल spincter, और इसको आप बोलते हो पाइलोरिक spincter, ठीक है। तो आप खाना खाते हो, ये आपका क्या आया, फूड मटेरियल आया, कहाँ से, फेरिंग से होते हुए। यहाँ ईसोफेगस में Digestion नहीं होता है, ईसोफेगस में Digestion, नो Digestion आप कह सकते हो, नो Digestion. ये जो फूड आपका फेरिंग्स में प्रेजेंट है, ये जो फूड आपका फेरिंग्स में प्रेजेंट है। यहाँ पर बेसिकली फेरिंग्स का फंक्शन है डी एग्लूटेशन, डी एग्लूटेशन या बोल सकते हो सॉल्विंग ऑफ फूड, ये आप बोल सकते हो सॉल्विंग ऑफ फूड, ठीक है। अब यहाँ पर आने के बाद स्टमक रीजन में डिफरेंट डिफरेंट पार्ट है। एक को आप बोलते हो फंडस, दूसरे को आप बोलते हो कार्डिक, तीसरे को आप बोलते हो पाइलोरिक, ठीक है। तो अगर हम इसके डायग्राम की बात करें तो यहीं पर हमने अंडरस्टैंड किया कि वो spincter कहाँ पे प्रेजेंट है, तो वो इस रीजन में प्रेजेंट है spincter, ठीक है। तो इसी को आप बोलते हो ईसोफेजियल spincter, और एक spincter यहाँ पर प्रेजेंट है, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं तो बेसिकली ये एक spincter है, ठीक है, और ये कैसे होते हैं, मस्कुलर होते हैं, ठीक। और इसी को आप बोलते हो, यहाँ पर जो spincter प्रेजेंट है इसको बोलते हो ईसोफेजियल spincter, और इस spincter को आप बोलते हो बेसिकली, क्योंकि ये पायलोरिक रीजन में है तो इसको आप बोलते हो पायलोरिक, ठीक है। अब देखो यहाँ पर हमने अंडरस्टैंड किया कि ये तो आपकी क्या है, ईसोफेगस, जिसको आप बोलते हो क्या, फूड पाइप। ये आपका फंडस पार्ट है, ये आपका कार्डिक पार्ट है, ये आपका बॉडी, और ये तीसरा पार्ट क्या है, आपका पायलोरिक रीजन है। जब फूड आ जाता है इसके अंदर और ये जब दोनों spincter बंद हो जाते हैं, ठीक है, दोनों spincter बंद हो जाते हैं, तो यहीं पर क्या होता है, यहीं पर क्या होता है, आपका चर्निंग की प्रोसेस होती है। फूड क्या होता है, चर्न किया जाता है, ठीक है। तो ये दोनों spincter जब क्लोज हो जाएंगे तो यहीं पर भया बहुत स्ट्रांग क्या होगा, कॉन्ट्रैक्शन होगा। अगर बोथ spincter, अगर ये दोनों ही क्लोज्ड हो जाएंगे तो यहीं पर क्या होगा, स्ट्रॉन्ग कॉन्ट्रैक्शन होगा। ये स्ट्रॉन्ग कॉन्ट्रैक्शन होगा और इसी स्ट्रॉन्ग कॉन्ट्रैक्शन को आप बोलते हो churning of, churning of food. ये बात समझ में आ रही है? ये बात सभी को समझ में आ रही है कि जब ईसोफेजियल spincter और पायलोरिक spincter दोनों तरफ से क्लोज हो जाएंगे तो यहीं पर जो स्टमक रीजन में फूड प्रेजेंट है इसमें बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कॉन्ट्रैक्शन होगा और इसी स्ट्रॉन्ग कॉन्ट्रैक्शन को आप बोलते हो चर्निंग ऑफ फूड, ठीक है। ये भी एक तरह की कैसी प्रोसेस है, मैकेनिकल प्रोसेस है, स्टार्टिंग में हमने अंडरस्टैंड किया था, ठीक है।
देखो एक छोटा सा टॉपिक और मैं बता देता हूँ आपको यहाँ पर। अगर आप माउथ को देखो, अगर आप माउथ को देखो, ठीक, अगर आप इस पार्ट को देखो तो बेसिकली, ठीक, ये क्या है आपके, और यहीं पर आपकी क्या है, टंग प्रेजेंट है। जैसे फॉर एग्जांपल टंग ये क्या है, प्रेजेंट है, ठीक है। और ये टंग जो है वो कनेक्टेड है फोल्ड ऑफ स्किन से। ये किससे कनेक्टेड है, ये आपका लोअर पार्ट है माउथ का, ये अपर पार्ट है किसका, माउथ का, इसी को आप बोलते हो मैक्सिला, ठीक, और लोअर पार्ट को आप बोलते हो मैंडिबल, ठीक। ये आपकी क्या है, ये आपकी क्या है, मस्कुलर, ये आपकी क्या है, मस्कुलर टंग, ठीक। और ये फोल्ड ऑफ स्किन है, ये क्या है, फोल्ड ऑफ स्किन है, फोल्ड ऑफ स्किन से कनेक्टेड है, इसीलिए इसको आप बोलते हो फेरुलम, इसीलिए आप इसको क्या बोलते हो, फेरुलम, ठीक। अगर फेरुलम डैमेज हो जाए या फेरुलम कट जाए तो आपकी जीभ क्या होगी, मुंह से बाहर आ जाएगी, ठीक है। तो ये आपका, और यहीं पर क्या प्रेजेंट है, आपके तीत प्रेजेंट है, यहीं पर क्या प्रेजेंट है, आपके तीत प्रेजेंट है। ये बात समझ में आ रही सभी को, ये बात सभी को समझ में आ रही है। तो ये आपका तीत वाला रीजन हो गया और ये आपका टंग वाला रीजन हो गया, ठीक। अब इसी टंग के अपर सरफेस की अगर आप बात करते हो, टंग के, टंग के अपर सरफेस की अगर आप बात करते हो, अपर सरफेस की अगर आप बात करते हो तो यही अपर सरफेस पर बेसिकली आपके, अ, स्मॉल प्रोजेक्शंस प्रेजेंट होते हैं, स्मॉल प्रोजेक्शंस प्रेजेंट होते हैं, और इसी प्रोजेक्शन पर, स्मॉल प्रोजेक्शन पर क्या प्रेजेंट है, आपके टेस्ट बड प्रेजेंट है, ठीक है। तो अभी अगर आप बात करो तो ये आपका टंग है, इसके टंग के अपर सरफेस पर कुछ स्मॉल प्रोजेक्शन है और इसी स्मॉल प्रोजेक्शन में क्या प्रेजेंट है, आपके टेस्ट बड प्रेजेंट है, ठीक है। तो अगर हम इस टेस्ट बड को देखें तो आपका जो टंग वाला पार्ट है, आपका जो टंग वाला पार्ट है, इसी टंग के अपर सरफेस पर, अपर सरफेस पर कुछ आपके क्या प्रेजेंट है, स्मॉल प्रोजेक्शंस प्रेजेंट है, स्मॉल प्रोजेक्शंस प्रेजेंट है। और ये स्मॉल प्रोजेक्शन क्या है, आपके बेसिकली कंटेन करते हैं टेस्ट बड को। अब टेस्ट बड को अगर आप ध्यान से देखो तो यहाँ पर ये आपके क्या है, स्मॉल प्रोजेक्शन है, और इस स्मॉल प्रोजेक्शन पर ही क्या प्रेजेंट है, आपके टेस्ट बड प्रेजेंट है। आपके क्या प्रेजेंट है, टेस्ट बड। ठीक है, मल्टीपल टेस्ट बड्स प्रेजेंट होते हैं ये आपके। ठीक है, अब ये क्या है आपके, आपके टेस्ट बड्स प्रेजेंट है, आपके टेस्ट बड्स प्रेजेंट है। ठीक है, अब देखो होता क्या है कि इस स्मॉल प्रोजेक्शन में बेसिकली यहाँ पर बहुत डिफरेंट डिफरेंट न्यूरॉन्स प्रेजेंट हैं। ये न्यूरॉन्स प्रेजेंट हैं जो सिग्नल को कहाँ तक पहुँचाते हैं, जो सिग्नल को कहाँ पे पहुँचाते हैं, तो ये आपके ब्रेन रीजन में, मींस आपके ब्रेन रीजन में इस सिग्नल को पहुँचा रहे हैं। तो वहाँ से आपको समझ में आता है कि ये क्या है, आपका स्मॉल, स्मॉल प्रोजेक्शन है जिसके ऊपर क्या प्रेजेंट है, टेस्ट, टेस्ट बड। ये बात सभी को क्लियर है। तो इसी स्मॉल प्रोजेक्शंस के ऊपर यह आपके टेस्ट बड प्रेजेंट है, जिसको हमने डायग्राम की हेल्प से ये अंडरस्टैंड किया है। ठीक है, और यहाँ पर आपके न्यूरॉन्स हैं जो सिग्नल कहाँ तक पहुँचा रहे हैं, ब्रेन तक पहुँचा रहे हैं। और जब भी आप कुछ खाते हो तो यही न्यूरॉन आपके ब्रेन तक सिग्नल पहुँचा करके आपको ये फील कराते हैं कि जो आपने खाना खाया वो स्वीट डिश है, स्पाइसी है या सॉर है। ठीक है, तो ये हमारा एक इंपॉर्टेंट चैप्टर है आपके बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए, और मैं उम्मीद करता हूँ कि सभी बच्चों को ये टॉपिक्स क्लियर हो रहे होंगे। फिर भी अगर किसी बच्चे को किसी पॉइंट में कोई कंफ्यूजन है तो आप ज़रूर मुझे कमेंट करो, मैं उसे भी रिजॉल्व करने की कोशिश करूँगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप अपनी स्टडीज़ को अच्छे से कंटिन्यू करो बच्चे। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है आपके NEET एग्ज़ाम के लिए, हर बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, चलो पढ़ो अच्छे से। Thank you.